हाई मैं हूँ योशु मायापूरी न्यूस बुलिटिन में आपका स्वागत है जानवी कपूर के घर की हाउस वोरकर्स और मलायका रोडा के सुसाइटी में पॉजिटिव पाए गए कुछ लोग वहीं अब बॉलिवृद राग्टर आमिर खान के घर पर भी पड़ गया है करोना का कहर आमिर खान ने एक बड़ा सा नोट शेर किया है जिसमें उन्होंने बताया कि उनके हाउस वोरकर्स में से किसी को करोना वाइरस हो गया है इस लेटर में उन्होंने हॉस्पिटल को भी थैंक्यू किया करन जोहर का शो काफी विद करन हो सकता है शेल्फट पताया जा रहा है कि सुशान सिंग राजपूत की मौत के बाद करन जोहर काफी जादा गुसा है एस उनको बॉलिवुड में काफी जादा चोल किया जा रहा है और उनके दोस उने सपोर्ट भी नहीं कर रहे है करन जोहर को टागेट बनाया जा रहा है वही करन जोहर खुद भी ये शो नहीं करना चाते इसी के चलते रनवीर सिंग की भी एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें वो ये कह रहे हैं कि काफी विद करन एक बहुत ही टाइम पास शो है जिसमें बकवास बाते होती हैं लॉकडाउन के चलते सल्मान खान और जाकलीन फिनान्डिस सल्मान खान के पनवेल वाले फार्म हाउस में ही थे वहीं जाकलीन को जल्द बाजी में लोटना पड़ा मुंबई बता दे कि इसके पीछे एक बहुत ही सीरिस वजा थी जैकलीन को पता चला कि उनका एक दोस्त काफी जादा परिशान है और स्ट्रेस्ट है लॉकडाउन के चलते इसे सिलसिले में उनके साथ टाइम स्पेंट करने के लिए जैकलीन जल्द से जल्द पहुची मुंबई गवर्मेंट ने 59 चाइनीज आप्स को इंडिया में बैन कर दिया है महीं इसी के चलते बॉलिवुद सेलेब्रिटीज का रियाक्शन तो सामने आ ही रहा है लेकिन साथ में टीवी इंडस्ट्री से भी लोगों का रियाक्शन सामने आ रहा है मलायका अरोडा गवर्मेंट के इस डिसिजिन से काफी खुश नजर आ रही है और उनको सपोर्ट कर रही है टिक टॉक विडियोस को रिडिकलिस बुलाते हुए वहीं कंपोजर विशाल डडलानी इतना जादा खुश नजर नहीं आ रही है इसी के चलते टीवी इंडरस्ट्री में से निया शर्मा और कामया पंजाबी के भी पॉजिटिव फीडबैक्स सामने आए सुवरा भासकर जोकी बॉलवुट में एक आउटसाइडर मानी जाती है उन्होंने हाली में सोनम कपूर और बाकिस्टास को सपोर्ट करते हुए ये कहा कि जब कंगना रनौत कॉफी विद करन में आई थी और उनका नेपरटिसम वाला कमेंट आया था तो करन चाते थे तो वो कमेंट हटा सकते थे लेकिन उन्होंने नहीं हटाया अब इस पर कंगना की टीम का मूँ तोड़ जवाब आया है उन्होंने कहा है कि तुम चापलूसी करती हो वही करन कोई नहीं होता है कंगना का ये कमेंट हटाने वाला कंगना एक सूपर स्टार है और करन जोहर एक होस्ट है और वो एक पेड होस्ट ही रहेंगे रनवीर सेंग और दिपिका पादुकोन की मूवी बाजिराव मस्तानी रिलीज होने के इतने साल बाद भी वापिस से पड़ गई है कॉंट्रोवर्सी में ये एक बहुत बड़ी कॉंट्रोवर्सी हो चुकी है संजलीला बंसाली और एरोस के बीच हुआ ये है कि संजलीला बंसाली पहुच गए है कोट एरोस पे केस फाइल करने एज एरोस ने उनकी मूवी की राइट्स खरीदे बिना ही उनकी मूवी की राइट्स यूज़ कर रहे है हाली में बॉलवुद स्टार्स जैसे आला भट अजर देवगन वरुन धवन अक्षे कुमार और अबिशेक बच्चन लाइव आई थे अपनी मूवी की रिलीस के बारे में बात करने के लिए हौट स्टार पर में हौट स्टार पर विद्यूद और कुनाल खेमू की रिलीजिस भी होने वाली हैं दो मूवी की लेकिन उनको कोई इन्वाइट नहीं आया इस पर गुसा हो चुके हैं विद्यूद और कुनाल खेमू और ये विद्यूद और कुमिनाल खेमू के ट्वीट में साफ नजर आ रहा है हाली में आक्टर सुश्मिता सेन ने वेब सीरीज आ रहा के साथ कमबैक किया बॉलवुड में महीं सुश्मिता सेन के बॉलवुड के खास दोस्स सलमान खान ने उनको सपोर्ट किया और एक पिक्चर शेयर की उनको वेलकम करते हुए इंडस्ट्री में लेकिन ऐसा लगता है कि फैंस जादा खुश नहीं है सलमान को सुश्मिता को सपोर्ट करते देख फैंस और नेटिसन सब सलमान को चोल कर रहे हैं कि वो सुश्मिता सेन को सपोर्ट करते हैं लेकिन उन्होंने कभी भी सुशान सिंग राजपूत को सपोर्ट नहीं किया 90's की आक्ट्रिस शांती प्रिया ने हाली में ये बयान दिया है कि उनके को अक्टर अक्षिक कुमार ने काफी साल पहले 100 लोगों के सामने उनकी स्किन कलर का मजाग उड़ाया था जिसकी वज़े से वो डिप्रेशन में चली गई थी उन्होंने सरासर अक्षिक कुमार को यहां 2 शी ठेहराया ये बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि अक्षिक कुमार ने भी किसी के उपर एक racist कॉमेंट किया इसकी वज़े से शांती प्रिया डिप्रेशन में चली गई थी बॉल अवर आक्टरस अनुश्का शर्मा ने वो कवर शेर किया है जिसमें हम उनको कवर में देख सकते हैं इस कवर में हम उनको ब्लैक मुनोकनी में देख सकते हैं यह जुलाइ मंत का कवर है वही सुनाक्षी सिना ने भी कॉस्मपॉलिटन कवर शेर किया जिसमें हम उनको कैजवल लुक में देख सकते हैं वो काफी रिफ्रेशिंग और सुप्राइजिंग लग रही है